नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त, आपका साथी चंद्रजीत शर्मा। इस समय हम खड़े हैं सीलमपुर विधानसभा के जाफराबाद इलाके में और यह गली नंबर 38 है। यहाँ पे पाँच तारीख की शाम को, यानी रात को 9 बजे के आसपास पुलिस को कॉल मिलती है कि यहाँ पे फायरिंग हुई है, जिसमें जब पुलिस यहाँ पहुँचती है, थाना जाफराबाद यहाँ पहुँचता है, सीलमपुर के आसपास के लोग पहुँचते हैं और डीसीपी साहब यहाँ पहुँचते हैं, तो इसी जगह, इसी स्पॉट पे यहाँ फायरिंग हुई होती है। चार लोग पुलिस को घायल मिलते हैं, जिनको पुलिस यहाँ से पहले जग परवेश हॉस्पिटल में ले आती है, जहाँ पे उनको रेफर कर दिया जाता है जीटीबी हॉस्पिटल में। मगर बाहर के बताए जा रहे हैं कि यह लोग बाहर से आए थे और इन्होंने यहाँ करीब छः से आठ राउंड फायरिंग की है। हमने आसपास के लोगों से यहाँ बात करने की कोशिश की, कोई भी बात करने को राजी नहीं है। सभी ये कह रहे हैं हम यहाँ थे नहीं, कोई कह रहा है हम शादी में गए थे, कोई कह रहा है हम तो यहाँ दो तीन दिन से नहीं थे, हम अब उसके बाद आए हैं, कोई कह रहा है हम तो ये जब घटना हो गई तब आए हैं। हैरत की बात देखिए कि यहाँ पे फायरिंग होती है और आसपास के लोगों को पता है, मगर कोई बता के राजी नहीं है। यही वो स्पॉट है जहाँ पे आप देखिए, ये जो आपको गाड़ियाँ दिख रही हैं, यही स्पॉट है जहाँ पे यहाँ फायरिंग हुई है और यहीं पे ये सब हुआ है। अब आप देखिए, चार लोग जो बताए जा रहे हैं जो घायल हुए हैं, इन सभी की उम्र 20 साल से ऊपर है और इसमें दो लोगों का बताया जा रहा है कि क्रिमिनल रिकॉर्ड भी कुछ मिला है, उनका कहीं ना कहीं ऐसी चीज़ों में इन्वॉल्वमेंट भी मिला है, ये पुलिस की थ्योरी कह रही है। मगर पुलिस इस पे आसपास के CCTV खंगाल रही है, आसपास के लोगों से बातचीत कर रही है और जो यहाँ कैमरे लगे हैं, CCTV लगे हैं, उनकी फुटेज खंगालने की कोशिश कर रही है। अभी तक पुलिस के हाथ में जो बड़ी कामयाबी नहीं लगी है, जो इसमें इन्वॉल्व थे उनको कहीं से भी अभी पुलिस ने अरेस्ट नहीं किया है, ना ही कहीं पता चला है कि कौन है, कहाँ से आया है, कैसे है। मगर यहाँ पे जाफराबाद में करीब 9 बजे 5 तारीख की रात को यहाँ फायरिंग होती है, जिससे इस आसपास के इलाके में दहशत का माहौल है। लोग घबरा गए हैं और कोई भी बात करने को राजी नहीं है। हम यहाँ पे जब आए तो हमने कई लोगों से यहाँ पूछा, बातचीत की, उनसे कोशिश की, लोगों ने ये तो बताया कहाँ हुआ है, कैसे हुआ है, ये भी बताया कि हाँ कुछ लोग घायल हैं, मगर ये कोई नहीं बता के राजी है कि कैसे हुआ, किसके साथ हुआ और आ, उनमें से किसी ने देखा या कोई बात उनके सामने हुई हो, कहाँ पे इंसिडेंट हुआ है, कहाँ पे ये सब हादसा हुआ है, यहाँ पे क्या जहाँ फायरिंग हुई है उसकी लोकेशन क्या थी, घर कौन था, किसके मकान में हुआ है, कौन थे, ऐसा कोई भी ये लोग बता के राजी नहीं। यानी डर है, दहशत है।
और अभी भी जब हम आसपास रिपोर्टिंग कर रहे हैं, यहाँ बात कर रहे हैं, तो कोई भी सामने तो नहीं आ रहा, मगर लोग मकानों से झांक के, दरवाजों के पीछे से उसकी ओट लेके देख रहे हैं कि यह हो क्या रहा है, हुआ क्या था। यानी कहीं ना कहीं पुलिस जो अपनी कार्रवाई कर रही है वो अभी चल रही है। और यह हादसा, यह घटना पाँच तारीख की, यानी पाँच जून की रात को नौ बजे होता है और यही वो एरिया है जहां पे यह सब चीज़ें हुई हैं। और इसी के आसपास बताया गया कि यहीं पे फायरिंग, क्योंकि गली बंद है, अड़तीस नंबर गली है, ये गली बंद है और यहीं पे पाँच जून की रात नौ बजे फायरिंग होती है, जिसमें चार लोग घायल होते हैं और दो का पुलिस रिकॉर्ड भी निकल के आता है कि उनमें दो लोग ऐसे हैं जिनका पुलिस रिकॉर्ड भी है। अब आसपास के लोग घबराए हुए हैं, डरे हुए हैं, कोई भी बात करने को राजी नहीं है, कोई भी कैमरे पे बात करने को राजी नहीं है। और उसके बाद अगर क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या इससे पहले भी यहाँ कोई बात हुई थी, ऐसा कोई भी बात करने को या बताने को राजी नहीं है। लोगों में डर कितना है ये आप खुद सोचिए कि कितनी दहशत है, लोग डरे हुए हैं, बात नहीं कर रहे हैं। और ऐसे में कैसे हम इनसे बात करें, यहाँ क्या हुआ, कैसे हुआ, यह पुलिस थ्योरी से ही हम आपको बता रहे हैं कि पुलिस की जो रिपोर्ट आई है उसमें चार लोग इंजर्ड बताए गए हैं, दो लोगों का क्रिमिनल रिकॉर्ड निकला है और साथ ही साथ यहाँ नौ बजे रात को पीसीआर कॉल मिलती है कि यहाँ पे फायरिंग हुई है, जिसमें बाहर के कुछ लोग आते हैं, यहाँ फायरिंग करते हैं, जिसमें चार लोग घायल होते हैं। चारों को जग प्रवेश, क्योंकि सबसे नियर हॉस्पिटल जग प्रवेश है, वहाँ ले जाया जाता है और वहाँ से उनको जीटीबी रेफर कर दिया जाता है आगे के उपचार के लिए, आगे के ट्रीटमेंट के लिए। पुलिस के हाथ अभी ऐसा कुछ नहीं लगा है, पुलिस खंगाल रही है यहाँ के आसपास के CCTV फुटेज और आसपास के लोगों से पूछताछ कर रही है। अभी जो पुलिस की थ्योरी के हिसाब से है वो यही है, आगे जैसा इसमें अपडेट आएगा वो हम आपको बताएंगे। मगर लोग किस तरीके से यहाँ घबराए हुए हैं कि लोग सामने आके राजी नहीं हैं, बता के राजी नहीं हैं। और ये एक चीज़ हम आपको और दिखाते हैं, ये देखिए, क्योंकि हम क्लियर नहीं कह सकते, मगर आसपास के मकानों में यहाँ ताले लगे हुए हैं। यहाँ जितने मकान हैं, यहाँ पता नहीं ऐसा क्या है। ये देखिए, ये भी बंद है, उधर भी बंद है, इधर भी बंद है और इधर भी बंद है। ऐसा क्या है कि लोग यहाँ पे मकान में ताले लगा के गए हैं। हालांकि इसका कारण कुछ भी हो सकता है, अभी हम इसको क्लियर नहीं कर सकते, मगर ऐसी चीज़ें हुई हैं और पुलिस की थ्योरी के अकॉर्डिंग यहाँ पे चार लोग घायल हुए हैं और यहाँ पे रात को पाँच जून को नौ बजे फायरिंग होती है, जिसमें चार लोग घायल होते हैं। यह जाफराबाद सीलमपुर के विधानसभा के अंतर्गत आने वाला एरिया है, गली नंबर अड़तीस है। N Bharat TV, Jafrabad, Seelampur.